नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पर जहां पर आपको stock market की लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहती है। तो आज हम एक स्टॉक की बात करने जा रहे हैं ग्रेन्यूल्स इंडिया। यहाँ पर जब रिजल्ट आए थे तब भी हमने बात की थी एंड वहाँ पर इंपॉर्टेंट लेवल्स भी दिए गए थे। वहाँ से आप देख सकते हैं स्टॉक काफ़ी क्रैक डाउन हो चुका है। तो यहाँ से गिरावट के कारण क्या रहे हैं उससे इंपॉर्टेंट काफ़ी लोगों को इस स्टॉक में पिछले एक साल में अच्छा मुनाफा हुआ है। तो जानना चाह रहे होंगे कि क्या इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहिए, जहां पर और डीपर लेवल्स पर बाई करना चाहिए जब एक अच्छी करेक्शन आती है, या फिर फिलहाल प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए। तो इसी को लेकर कंपनी ने अपने आगे लॉन्ग टर्म गोल्स, लगभग अगले दो से तीन साल के गोल्स बताए हैं, जो हमें हेल्प करेंगे देखने में कि कंपनी के जो प्रॉफिट्स हैं क्या वो आगे इसी रेट से बढ़ सकते हैं, या फिर एक से दो साल साइडवेज चलकर दोबारा एक बड़ा बूम आ सकता है प्रॉफिट में, जैसे हमें पास्ट के पाँच से छः साल में देखने को मिला। तो आज ये सब देखेंगे एंड एंड में देखेंगे लेवल्स क्या इंपॉर्टेंट होंगे, लास्ट टाइम से न्यू अपडेट क्या है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बोलना चाहूँगा, जो लोग चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको stock market की लेटेस्ट न्यूज़ एंड एनालिसिस मिलता रहे। ग्रेन्यूल्स इंडिया आप देख सकते हैं 321 पर आ चुका है। रिजल्ट के बाद गिरावट आई है, ऐसा हमें काफ़ी कंपनीज में देखने को मिल रहा है इस बार, जो लास्ट वन ईयर से काफ़ी ज़्यादा भागी है, जहाँ पर रिजल्ट आने के बाद एक तरीके की करेक्शन चालू हो गई है कंपनी में। एंड यहाँ पर एक लेवल की हमने बात की थी, अगर आपने लास्ट वीडियो देखी होगी रिजल्ट वाले दिन, कि 360 से 370 एक इंपॉर्टेंट जोन है, वहाँ पर रेजिस्टेंस का कॉन्फ्लुएंस है और दोबारा से हम डिस्कस करेंगे वो लास्ट में चार्ट्स में। और आप देख सकते हैं वहाँ से एक अच्छी खासी गिरावट आ चुकी है। यहाँ पर अगर लॉन्ग टर्म देखें तो आप देखिए स्टॉक में क्रैश होने से पहले ही तेज़ी शुरू हो गई थी, लगभग डबल डिजिट से ट्रिपल डिजिट चला गया था। फिर गिरावट आई कोविड क्रैश में, जहाँ पर आप जानते हैं फार्मा सेक्टर, IT sector ने, एफएमसीजी सेक्टर ने सबसे पहले तेज़ी की शुरुआत की थी एंड वहाँ पर इस बार काफ़ी मिड कैप कंपनीज भागी हैं। तो ऐसे में आप देख सकते हैं ग्रेन्यूल्स में भी एक ज़बरदस्त तेज़ी आई और उसके बाद दिसंबर की शुरू से स्टॉक एक करेक्शन में चला गया, जहाँ पर हाई से अच्छी खासी करेक्शन आ चुकी है। देखते हैं यहाँ पर क्या बताया गया कंपनी की मैनेजमेंट की तरफ से। तो देखिए कंपनी ने अपना कैपेक्स, कैपिटल एक्सपेंडिचर प्लान बताया है आगे का। तो यहाँ पर आप देखिए कंपनी ने कैपेक्स रखा है अराउंड वन थाउजेंड करोड़, यानी कंपनी एक हज़ार करोड़ अपने बिजनेस में इन्वेस्ट करना चाहती है। और यहाँ पर एम देखें तो नेक्स्ट थ्री फाइनेंशियल ईयर्स, तो यहाँ पर आप देखिए एफ वाई ट्वेंटी फोर के आसपास तक के हमें गोल्स दिखाई दे रहे हैं। तो अगले तीन साल तक कंपनी थाउजेंड करोड़ तक अपने बिजनेस में डालना चाहती है, जिससे कंपनी का एक्सपेंशन हो ऑपरेशंस का। तो यहाँ पर कंपनी की तरफ से आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट बात बताई जा रही है लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि अभी भी कंपनी में जो तेजी आई है वो प्रीवियस ग्रोथ की वजह से आई है। यहाँ पर वही कंटिन्यू रखना चाहती है कंपनी, जहाँ पर एक से दो साल कंपनी ग्रोथ के लिए इन्वेस्टमेंट में देना चाहती है एंड आगे उसके रिजल्ट दिखते हैं। तो आगे हम आर ओ सी भी देखेंगे कि कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड कितना है, कि कंपनी अगर नए आइडियाज़, नए बिजनेस पर, नए ऑपरेशन पर पैसा डालती है तो कितना परसेंट वापस आता है, जो इंपॉर्टेंट डिटरमाइन करता है कि क्या कंपनी का प्लान फेल रहा या सक्सीड रहा। कि कंपनी एक न्यू मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में इन्वेस्ट करना चाहती है और साथ में प्रोडक्शन कैपेसिटीज़ में, यानी जो अभी कंपनी की प्रोडक्शन कैपेसिटी है मंथली डेली, उनमें एक इंक्रीज करना चाहती है। तो सीधा असर है, आप देख सकते हैं कि बिजनेस पर सीधा असर पड़ेगा यहाँ पर, और न्यू मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी से वहाँ पर हमें बूम देखने को मिल सकता है कंपनी के बिजनेस में। अभी लॉन्ग टर्म प्लान्स है तो ऐसा ही नहीं कि नेक्स्ट वीक तक है, नेक्स्ट महीने तक आ जाएंगे, यहाँ पर थोड़ा समय लग सकता है, पर जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए एक किस्म की पॉजिटिव न्यूज़ है। एफ वाई ट्वेंटी टू की बात करें, यानी अब जो अप्रैल से शुरू हुआ है, तो कंपनी ने बताया कि एफ वाई ट्वेंटी टू में लगभग वो चार सौ करोड़ के आसपास स्पेंड करने की सोच रहे हैं, जहां पर छह सौ करोड़ बचा हुआ थाउजेंड करोड़ में से F Y twenty three and twenty four में होगा। स्पेंड करना चाहती है कंपनी, वो अभी के टाइम करना चाहती है एफ वाई ट्वेंटी टू में, जहां पर आप जानते हैं कि अभी फार्मा सेक्टर की डिमांड भी है लास्ट वन ईयर से, दोबारा कोविड की सेकेंड वेव में। तो यहाँ पर कंपनी बिजनेस करती है फिनिश डोसेजेस का, साथ में A P I active pharmaceutical index का, तो इन सब की काफ़ी ज़रूरत पड़ रही है, जिसकी वजह से कंपनी इस साल पैसा लगाना चाहती है चार सौ करोड़ अपनी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए। और साथ में कंपनी के प्लान है multiple units pallet system block में एक सौ अस्सी करोड़ इन्वेस्ट करने के, और वहीं पर two fifty crore rupees expanding API business और three twenty crore rupees लेकर न्यू फॉर्मुलेशन प्लांट में, एंड अनदर थर्टी करोड़ आप देख सकते हैं जो हैदराबाद के नियर फैसिलिटी है उसको एक्सपेंशन करने में, ताकि कंपनी जो पैरासीटामोल एंड मेटफॉर्मिन जो दो ड्रग्स हैं जिनका बिजनेस है वो आगे बढ़ा पाए। तो मल्टीपल यूनिट पैलेट सिस्टम आप जानते हैं फिलहाल ड्रग्स में या फिर आप जान सकते हैं कि कैप्सूल्स में एक तरीके का इनोवेशन हो रहा है, तो अंदर जाकर बॉडी में काफ़ी तरीके होते हैं रिलीज का। ऐसा नहीं होता कि बॉडी के अंदर गए कैप्सूल एंड सारे ड्रग रिलीज हो गए, वहाँ पर रिलीज मैकेनिज्म होता है, कुछ चीज़ होती है फार्मास्यूटिकल में ए डी एम ई, तो वहाँ पर एब्जॉर्प्शन डिस्ट्रीब्यूशन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं कि किस तरीके से ड्रग रिलीज हो रहा है, एक साथ तो नहीं हो रहा। तो यहाँ पर मल्टीपल यूनिट पैलेट सिस्टम एक नई तरीके के कैप्सूल्स हैं जहाँ पर आप रेगुलेट कर सकते हो मल्टीपल लेयर्स लगाकर कैप्सूल की ड्रग की एंट्री। तो इस बिजनेस पे कंपनी यानी जो इनोवेटिव प्रोडक्ट्स हैं वहाँ पर कंपनी पैसे डालना चाह रही है एक सौ अस्सी करोड़, टू फिफ्टी करोड़ एपीआई। एपीआई आप जानते हैं जो मेन ड्रग्स होते हैं, हिस्सा होता है जो एक्टिव होता है, बाकी हिस्सा होता है जो किस तरीके से प्रिजर्वेटिव होता है, ड्रग को होल्ड टुगेदर करता है। तो वहाँ पर इस बिजनेस पे कंपनी ढाई सौ करोड़ लगाना चाह रही है। थ्री ट्वेंटी करोड़ हमने देखा कि फॉर्मुलेशन प्लांट में एंड थर्टी करोड़ एक्सपेंशन में। तो ये कंपनी की तरफ से प्लान्स बताए गए हैं। और इसके साथ साथ फिर मेंटेनेंस कैपेक्स है, तो यहाँ पर मेंटेन करने के लिए भी कैपिटल थोड़ा चाहिए जो उसमें जुड़ा हुआ है। बताया गया कि ये ब्रॉड ब्रेकअप है, यानी मेन आइडियाज़ क्या हैं कंपनी के, और यहाँ पर क्लियर विजिबिलिटी है, यानी कंपनी अपने आगे के गोल्स को अचीव होते हुए पॉजिटिव मोड में लग रही है और काफ़ी एक्साइटेड है, ये पूरा कैश में करने जा रहे हैं। तो आप जानते हैं कंपनी के पास रिजर्व्स होते हैं एंड हर बार प्रॉफिट्स आते हैं तो वहाँ पर ऐड होते रहते हैं, कंपनी की मर्जी होती है किस तरीके से यूज़ करे। वहाँ पर आप देखिए ये पूरे कैश में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं। और एक और इंपॉर्टेंट बात आप देखिए, बैलेंस शीट इंपॉर्टेंट रहती है, जहाँ पर बोरोइंग्स एक तरीके की प्रॉब्लम हो जाती है ज़्यादा हो, तो यहाँ पर बोला गया है मैनेजमेंट की तरफ से कि वो देख नहीं रहे हैं कि कंपनी को आगे किसी तरीके की डेप्ट की ज़रूरत होगी, यानी कॉन्फिडेंट है वो कंपनी के रिजर्व्स में, कंपनी के बिजनेस में, कि कंपनी के जो आज प्रोजेक्ट्स हैं हज़ार करोड़ के, वहाँ पर किसी तरीके की डेप्ट की ज़रूरत नहीं होगी, कंपनी मेंटेन कर सकती है। तो बहुत बड़ी बात कही जा रही है। अब इन बातों पर आपको ध्यान रखना है कि कंपनी की तरफ से जो मैनेजमेंट की तरफ से बोला गया है कि आगे खरे उतरते हैं कि नहीं, और अगर खरे नहीं उतरते हैं तो वहाँ पर क्या इंप्लीकेशंस हो सकते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी साथ में R and D research and development में भी 150 करोड़ रुपीस तक इन्वेस्ट करना चाह रही है एवरी ईयर। और यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट बात बोली गई एफ वाई ट्वेंटी टू के लिए, तो आप देखिए गोल्स दे दिए गए हैं रेवेन्यू के, तो कंपनी एक्सपेक्ट कर रही है 15 से 20% रेवेन्यू ग्रोथ करंट फिस्कल में एफ वाई ट्वेंटी वन से कंपेयर, यानी करंट फिस्कल अप्रैल से शुरू हुआ है तो एफ वाई ट्वेंटी टू में कंपनी उम्मीद कर रही है 15 से 20% का उछाल रेवेन्यू में, जहां पर हमने लास्ट रिजल्ट्स देखे जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो इन बातों पर आप ध्यान रखिए। चलिए अब देखते हैं फंडामेंटल्स कैसे रहे हैं लॉन्ग टर्म के, कि क्या एक कंपनी लॉन्ग टर्म होल्ड करने लायक है या नहीं। तो सबसे पहली बात हम देखिए आर ओ सी करते हैं कि यहाँ पर कंपनी दोबारा कैपिटल डालने जा रही है, तो आर ओ सी कंपनी का 27% है, तो अच्छा खासा डबल डिजिट नंबर है। यानी यही रीजन रहा है कंपनी की तेजी का भी। कंपनी जो इन्वेस्ट किया है बिजनेस में वो एक तरीके से पॉजिटिवली सामने आ रहा है, जिससे रिटर्न ऑन इक्विटी भी 27.8% हो जाता है। बुक वैल्यू 87.3 है, लेकिन उससे इतने ऊपर चलने का कारण भी है कि कंपनी ने धमाकेदार प्रॉफिट दिए हैं पिछले 1 से 2 साल में। यहाँ पर आप देख सकते हैं long term profit and loss, तो देखिए 2020 एंड 21 में धमाका कर दिया कंपनी ने 444 करोड़ एंड 553 करोड़, जो 2019 में 160 करोड़ था। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि कुछ समय आता है जहाँ पर कंपनी के प्रॉफिट्स उस रेट से नहीं बढ़ते। पहले भी आप देख सकते हैं 2011, 12 एंड 13 कंपनी के 22, 27 एंड 30 करोड़ प्रॉफिट था। फिर 2014 में एक साथ बढ़ा 81 करोड़, यानी इन 3 साल कंपनी ने अच्छे से एक्सपेंशन किया है बिजनेस का, और जहाँ पर अपॉर्चुनिटीज भी नहीं क्रिएट हुई है, जिसकी वजह से आपको एक साथ इंक्रीज देखने को मिला। फिर कुछ साल इंक्रीज हुआ, पर यहाँ पर 2 से 3 साल आप देखिए एक रेंज में बंद कर रह गया, जहाँ पर वो इंक्रीज हमें देखने को नहीं मिला जो शुरुआत में दिखा था। पर इस समय कंपनी ने फिर इन्वेस्ट किया बिजनेस में, सेल्स बढ़ाई और दोबारा से इंक्रीज। तो ऐसा हो सकता है आगे 1 से 2 साल में कि इस रेट से आपको ना दिखे कि एक साल में कंपनी का प्रॉफिट 3 गुना हो गया है, पर लॉन्ग टर्म कंपनीज अगर ये कंसिस्टेंटली करती हैं तो आप देख सकते हैं इसलिए वो लॉन्ग टर्म कंपनीज जानी जाती हैं। तो यहाँ पर आपको इस बात पर ध्यान देना है कि क्या अभी आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी है या फिर आगे और उम्मीद है कि कंपनी जो प्लान्स हैं वो सक्सेसफुल होंगे, साथ में मार्जिन इंक्रीज होंगे। देखिए मार्जिन पहले 13%, 12%, 16% रहती थी, 27% मार्जिन आए कंपनी के 2021 में। मान ले कि इस बार 2021 में फार्मा की डिमांड थी, इसकी वजह से मार्जिन ज़्यादा है, तो अगर 21% भी मेंटेन रहता है तो आप देख सकते हैं कि एक पहले से ज़रूर इंक्रीज ही है। और यहाँ पर सेल्स की बात करें तो देखिए 385 करोड़ 2010 में थी, 2015 तक 1200 करोड़ एंड 2021 तक 3000 करोड़ हो गई है। तो यहाँ से आप कह सकते हैं किसी भी तरीके से यहाँ पर बुरी कंपनी नहीं लग रही है। प्राइस वाइज ज़रूर हाई वैल्यूएशन हो सकती हैं, पर लॉन्ग टर्म की बात करें तो आप देख रहे हैं कि कंपनी ने लगातार अच्छा पैसा बनाकर दिया इन्वेस्टर्स को वहाँ पर अपने बिजनेस एक्सपेंशन के दम पर। बैलेंस शीट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर देखिए रिजर्व्स कंपनी के लगातार बढ़ रहे हैं, 2138 करोड़ हो गए हैं, जहाँ पर पिछले 3 से 4 साल में मेजरली कंपनी के रिजर्व्स बढ़े हैं। बोरोइंग्स अगर देखें तो देखिए कंपनी बीच बीच में बोरोइंग्स बढ़ाती रहती है पर उनको कम भी करती है। देखिए पिछले 1 से 2 साल से 990 करोड़ से 750 करोड़ कर दिया है, पर देख सकते हैं अब उतना नहीं होता है। दोबारा प्रॉफिट पर आए तो आप देखिए मार्च 2021 में 861 का ऑपरेटिंग प्रॉफिट पर इंटरेस्ट सिर्फ 24 करोड़, तो इतना डेंट नहीं पड़ता है कंपनी को इंटरेस्ट का। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो देखिए प्रमोटर्स के पास 42.04% होल्डिंग है, जहां पर थोड़ी कम जरूर हुई है जून 2018 से 44.89 से 42.04।
एफ I S की बात करें तो आप देखिए 23.11 परसेंट एफ I S की होल्डिंग है, जहाँ पर इन्होंने कम की है दिसंबर 2020 से मार्च 2021 तक। एंड इसी पीरियड में हमने देखा कि स्टॉक में गिरावट आई, यानी बड़े फंड्स इंस्टीट्यूशन ने यहाँ पर बिकवाली की है फिलहाल के क्वार्टर में, तो उनको वैल्यूएशंस महंगी लग रही होंगी, जिसकी वजह से थोड़े समय के लिए उन्होंने अपनी होल्डिंग कम की है। यहाँ पर डी I S की बात करें तो वहाँ पर आप देखिए उन्होंने बढ़ाई है 0.32 परसेंट से 1.50 परसेंट कर दिया। तो एफ I S और डी I S में यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट दिखाई दे रहा है। चलिए लेवल्स की बात करते हैं तो देखिए डेली चार्ट एंड एग्जैक्ट वही ड्रॉइंग है जो हमने जिस दिन बात की थी रिजल्ट्स की। तो वहाँ पर हमने क्या डिस्कस किया था, रिपीट कर देते हैं। स्टॉक एक तरीके के चैनलाइज करेक्शन में चल रहा था, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि चैनल के टॉप पर रेजिस्टेंस लेता था एंड नीचे से सपोर्ट लेता था। हाल ही में क्या हुआ, स्टॉक ने अपवर्ड मूवमेंट जारी की, 200 डे ईएमए को क्रॉस किया एंड इस चैनल में चल रहा था। अब चैनल शिफ्ट हो चुका था और यहाँ पर कंपनी के रिजल्ट आए और हमने डिस्कस किया था ये जो लाइन है हॉरिजॉन्टल लाइन, ये जोन आप मान सकते हैं 363 से 370 के आसपास, यानी ये 360 से 370 का आप लगा सकते हैं। तो ये कंपनी के लिए पहले सपोर्ट होता था, जब तक इसको ब्रेक नहीं करा था बाउंस आती थी, पर ब्रेक किया एक बड़ी बेयरिश मूव से। उसके बाद आप देखिए 3 से 4 बार टेस्ट किया है एंड हाल ही में भी उसको क्रॉस नहीं कर पाई कंपनी। यहाँ पर डबल रेजिस्टेंस था, एक हॉरिजॉन्टल और एक इस चैनलाइज्ड का। तो वापस कंपनी आप देखिए नीचे आ गई है 200 EMA पर। तो 200 EMA एक अच्छा सपोर्ट होता है कंपनी के लिए, पर फिलहाल आप देखिए जो गिरावट है वो हाई वॉल्यूम्स पर हो रही है। तो यहाँ पर हो सकता है कॉन्टिन्यूशन हो। एंड दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जो चैनल में चल रहा था अपवर्ड चैनल, इसको ब्रेक कर दिया कंपनी ने, वापस लोअर चैनल में एंट्री ले ली है। हो सकता है आने वाले दिनों में स्टॉक और नीचे जाए। एक अच्छा लेवल की बात करें तो आप देखिए 300 के आसपास एक इंपॉर्टेंट जोन है कंपनी के लिए। ये ब्रेक हुआ तो फर्दर और गिरावट हो सकती है। अगर 300 के आसपास कंपनी संभल जाती है तो देखिए फिर रिवर्सल आ सकता है। लॉन्ग टर्म की अगर बात करें तो जब ये जोन कटेगा 370 के आसपास का, इसके बाद ही बड़ी रैली आएगी कंपनी में, ये क्लियर है, क्योंकि अब ये एक मेजर रेजिस्टेंस बन गई है कंपनी के लिए। लेकिन हमने यहाँ पर लॉन्ग टर्म गोल्स डिस्कस किए कंपनी के, क्या प्रोस्पेक्टस है लॉन्ग टर्म, एंड वहाँ पर अगर कंपनी खरी उतरती है तो आप देख सकते हैं दोबारा से नेट प्रॉफिट्स भर सकते हैं कंपनी के अच्छी रेट से। वीकली चार्ट पर देखें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बेरिश मोड ऑन है, जहाँ पर कंपनी एक लोअर लो बनाती है फिर लोअर हाई बनाती है। हाल ही में आप देखिए प्रीवियस हाई से भी नीचे का लेवल बना है टॉप, जो लगभग वही जोन है जो हमने डिस्कस किया 360 370। एंड यहाँ से अब प्रीवियस वीक में हमें एक तरीके की बेरिश एंगल्फिंग दिख रही है, यानी प्रीवियस वीक की जो कैंडल थी उसको पूरा एंगल्फ कर लिया है इस बार की कैंडल ने, यानी बेरिश एक साइन है। और साथ में जो रेड में आप देख रहे हैं कि हाई लेवल की सेलिंग हुई है, यहाँ पर हाई वॉल्यूम्स आई है, तो स्टॉक और नीचे कंटिन्यूएशन कर सकता है गिरना। एंड यहाँ पर 300 के लेवल पे आप ध्यान रखिए 295 300, क्या ये ब्रेक होता है कि नहीं, एक तरीके से आप शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉप लॉस लगा सकते हैं इसको। पर हमने लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस डिस्कस किया एंड उम्मीद है कि अब इन आइडिया से आपको डिसीजन लेने में थोड़ी आसानी होगी कि अभी आपको इस कंपनी में क्या करना चाहिए। ये थी दोस्तों ग्रेन्यूल्स इंडिया लिमिटेड से related latest news and analysis. Video पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।